नमस्कार मिश्वेता, महाराष्ट्र कॉलिंग मध्यापला सग्राइन सा खुब-खुब स्वागता है सद्या परिक्षान सा काल सुरुआ है विद्यार्थ्यानी पालग है परिक्षे सोबतास परिक्षेन अंतर काई याची सुधाता तैना चिंता सतावती है परिक्षे काल सा खुब-खुब-खुब-खुब-खुब-खुब-खुब-खुब-खुब-खुब-खुब-खुब-खुब-खुब-खुब-खुब-खुब-खुब-खुब-खुब-खुब-खुब-खुब-खुब-खुब-खुब-खुब-खुब-खुब-खुब स्यामिल अन्थनी सगलात अधिया अपन या दो गहांचे कारिकर मात स्वागत करियात अपने खुब खुब स्वागत आहे अपने पाहुणांची आपन गपत्र मालार आहो तस पन त्या अधी तेंची ओलोख में अपलेला करून देते डॉक्टर वामन गभाणे हे गिला 13 वर अधे कशा पद्धती ने भी विधा संधी आहे त्या विश्यावरती मारगदर्शन करता स्तात या नंतर अपले सोबता हे प्रोफेसर सैमिल अन्थनी जन्ना विद्यार्थी साम सर महड़ून सुधा ओलगतात अपन टेंची ओलोग करून घिला रहोत इले साथ वरशान पा अर्थात गभाडे सर यन्ना सश्णारे अने थेट मुद्धावरस मी एते कि कॉमर्स या क्षेत्रामदे खरच विविधा संधी आहे तका नकीच मैडम खुब चान प्रश्न तुम्ही माला वीचार लेला है कॉमर्स मतला की अपोर्शनेटी आप लेगने खुब अस्तत पन अच्छिली पैरेंट ला नि स्टुडन्ट ला महाइतन है की भबा करन धवी अनी बार्रावी यही दोन वर्ग अशे आहेत कि या नंतर हा प्रश्न आपने लाँ अ Sugawach लगतो की दवी नंतर काय की बार्रावी नंतर काये की अध्यात प्रश्न अचि अभड आदू अ आप जाओ ये कॉमर्स ला की साइंस ला जर आपन साइंस फैगल्डी चा विचार केला तर आपले अगडे इंजिनेरिंग मेडिकल आशी खुप मोटी यादी दिस्ते बरोबर आणि कॉमर्स मदे सुधा करियर चा खुप चांगले अपरचुनिटीच आहेत खुप चांगले संधी सुधा आहेत परन्तु पालकान परियंत विध्यारत्यान परियंत ती नावच महित नसतात कि आपन काई करू शक्तो तर सर्वात आगोदर मी संगेल की बबा तुम्ही कुटले ही करियर ची निवड करता ना किवा 24 करता ना पैरेंट जी चुप करतात कि विध्यारती चुप करतात कि निकाल लागो देया किर फाल लगले और माला किती तक्के मिलतात ते पहुया तानी मंग तेचा नंतर मी ठरिवेल कि बबा माला कुठे जा ही चाहित है तहमी पजल्यान दापालकान ने विद्धारत नहीं सजेस्ट करेल कि самा तक्क्या बहुन नसा आउवड कैस्या सब्सक्क्राइब तर जबड़ेद हाता. दिए प्रशन टेन्स कोई कर परंबा तो यंगिश का शक्राइब कश्राइब दिए कि आप ताप इंजीनियर जॉब्लेश करता है। तर आसा होत नाइत, इंडिया मदे आस तीन लाग से आहेत, आणि आजू नहीं त्यावड़ीया सीएंची गरज आहे, CS पाईजेत, CMA पाईजेत, करान आज आपन ग्लोबलाइजेशन कड़े वड़तो है, तर में इतकी सरुवा मार्केट ला डिमांड असता ना, या कुरसेस लोक मिलत नाइत, त्या सथी कि तुम्हीं क्वामर्स मदे करियर करताना, CS, CS, CMA, या कड़े वड़ा दल पाईजे, त्या नंतर आता तुम्हीं मांजार कि सरु पैकेज किती मिलना रामाला मंग, करान सगल यों बसता पैशा सपशी, बरोर ना मैडम, करान पैशे खुप मा आजो उमेदवारा हे, कैंडेटा हे, तर त्याला धालाग प्लस एन्योली पैकेज हे मिलताच, आसा एक चांगला फायू स्टार करियर कॉमर्स मदला, CS, CS, CMA आसु शकता, ते तीन टप्पेत माडम, जर तुम्हाला CS, CMA जर होईचा सेल, तर ते तीन टप्प्यान मदन वि करियर करू शकता, तर मी पाहनार्या सर्व लोलकाना आवान करेल, कि तुम्हीं, CS, CMA बदल, कॉमर्स क्षेत्रा आतले एक चांगला करियर महनून, त्या कड़े पाहू शकता, अगदी परोबर खरता, CMA, CMS आणी कॉमर्स या क्षेत्रा कड़े अने विद्धर थी मोठा प् पूर्ण पाहा है, सर्वप्राइज खास तुम्हीं अलेले आहे तागरवाल क्लासेस, काया है सर्वप्राइज हे ही आपन जाडून घडा रहा हो, जयाना तर पुन्हा मला गवाने शरान कड़े चियाचा है, सर, कॉमर्स क्षेत्रा कड़े करियर तरी मणून अने विद्ध यानि खुब गांबेरियान घेनेची गरजा है, जसा कि धावविला एक बोर्ड एक्जाम आसते, आणि विद्ध्यारत्याचा लाइप मदली पहिली बोर्ड एक्जाम आसते, आत्ता परेंचे जाकाई एक्जाम होतात, पहिली फस्ट पास उनते यागदी नाइन्थ परिय कि ते विद्ध्यारत यानि पालक हे मजे न घेतात, मजे न मंजे कि बबा पुडच्या वर्षी बोर्ड चे एक्जाम दाइची है, मागल्या वर्षी मी बोर्ड चे एक्जाम दिली है, खुब आप्यास अजे टेंशन गेतले, आकराविला थोड़ी शीक मजा करूयात, बर आपन अकराविला जातों, त्याविलेस दाववी चे विशे और बारावी चे विशे है, पन्नास तक्याँ अधिक वेगले आसतात, बरौर्बर मंजे एक नवीन करियर ला सुरुवात करो तो आपन, बरौर्बर मंजे त्या जाविलेस देखा था विशे अपलेला नवीन मैथेमेटिक्स असेल, अकाउंट असेल, कॉमर्स मदला, इकोनोमिक्स असेल, उसी असेल, यह जे विशे नवीन आहेत, त्या विशेयान मदे एक छोटया छोटया कंसेप्ट ल अपलेले आसतात, अकरावी चे वरगात, अकरावियानी बारावी चे वरगा मदे, त्या कंसे स्पमक्राइब एक पंगाने में तबट बुचित संहुब्टे दबुचितुत चुछा को आपने साधी मत्राइब एक पहादा पकशाव। सरण फाचितक्त कमारश चाहें तुन अविशा पंगाने सांतिक हैं त्थितर्भ इवर्ग मतले पंगाने सामने साथ। मुझे ते विशेप पुढेजाऊन पुढेदरी अडवांस लेवल ला एना रहत जर आपलेला बेसिक जर येतम सेल तर आपन आडवांस बदल गपा मारनेत काई मजाच नहीं है ना मजे तुम्हाला बेसिक पहले आला बाईजे आँते बेसिक तुम्ही आक्रावी आणी बारावी मधेच करू शकता, मी महनेल कि CACS आनी CMA जर्टुम्हाला हे शिखर जे आपन हाई प्रोफाईल फाय स्टार करियर मंतो, त्या मधेचर तुम्हाला जिंकाईचा सेलना, तर मी तुमाला परसंदी सजेस्ट करेल, तुमची आख्रावी आणी बारावी ही संग्ली भाई जली पईजे। त्या मादल्या कंसेप्ट है, क्लियर जाले पाइचे अक्रावियाणी बाराविला हे सीरियसली घणा हे खूप महत्वाचा है या नंतर मला साम सरंकड़े अचा है सर अक्रावियाणी बाराविचा अभ्यासा सोबत सीए फाउंडेशन सा सुधा अभ्यास खरच करना गरजे चाहे काड़े कराई लाहवा का, तुम्ही काई सजिस्ट करना है तैंक्यू माम अपने एक कोश्चन पूछा यह बहुत इंपोर्टन कोश्चन अक्चुली पहले मैं आप लोग को यह बता देता हूँ कि सीए फाउंडेशन कब किया जाता है लेवन्थ में जब स्टूडेंट एंटर होता है कॉमर्स में फिर वो 12 करता है 12 के एक्जाम के बाद उसकी पढ़ाई होती है सीए फाउंडेशन के लिए फिर वो CA Foundation के exam के लिए prepare करता है CA Foundation के बाद CA intermediate and final लेकिन अब जैसे जमाना बदल गया है और competition भी time to time बढ़ते जा रहा है Commerce में अगर student enter करता है तो उसको अगर पहले ही पता चले कि 11th में ही कि मैं CA के लिए preparation कर रहा हूँ तो उसके पास एक अच्छा समय आ जाता है CA Foundation के exam जो 12th के बाद होने वाली है उसी की पढ़ाई वो 11th से शुरुआत कर सकता है जिसको हम कहते है 11th plus 12th plus CA Foundation अब इसमें फाइदा क्या है कि आप जो CA Foundation के पढ़ाई usually जो पहले एक बार की जाती थी अब वो तीन बार कर सकते हो तो 11th plus 12th plus CA Foundation आप CA Foundation के पढ़ाई तीन बार कर लेते हो उसके बाद जो 12th का important year है उसके साथ-साथ भी CA Foundation आप कर सकते हो जैसे कि अभी बहुत सारे बच्चों ने अभी 11th की exam दे होगी आभी वो 12th में जा रहे होगे फिर सोचेंगे कि हम लोग CA Foundation उसके बाद exam देंगे लेकिन उसका wait करने की भी ज़रूरत नहीं है 12th के साथ-साथ ही आप CA Foundation की पढ़ाई कर सकते हो अब 12th के साथ अगर CA Foundation आप करते हो तो आप लोग at least CA Foundation की दो बार पढ़ाई कर लेते हो उसके बाद ऐसा नहीं है कि आप 12th के बाद CA Foundation करोगे तो आपका passing percent नहीं कम हो जाएगा या फिर आपको result बहुत ही कमाएगा, negative आगा ऐसा कुछ नहीं है 12th के बाद भी CA Foundation किया जाता है लेकिन फाइदे मन्द यह होगा आपके पास time advantage आजाएगा जहाँ आप CA Foundation के पड़ाई एक बार करते थे वही आप CA Foundation के exam की पड़ाई आप तीन या दो बार कर पाऊगे तो इसी point को लेकर CA Foundation के लिए जो हमने 12th plus CA Foundation की एक batch organize की है by Agrava Classes जो की launch होने वाला है 15th of April से I repeat 15 April से 12th plus CA Foundation की batch start होने वाली है तो उसमें क्या होगा कि आपका 12th का भी जो syllabus है उसकी भी batch शूरू हो जाएगी और CA Foundation का syllabus उसकी भी batch शूरू हो जाएगी अब confusion यह रहता है students को कि 12th के time के class CA Foundation के साथ ना हो जाए लेकिन ऐसा नहीं है 12th की batch का जो timing है that is with alignment with CA Foundation यानि आपका कोई भी class मिस नहीं होगा और तो और आपका जो college का time है उसको भी align किया जाता है तो student का जो confusion है 12th plus CA Foundation करे के नहीं करे क्योंकि 12th plus CA Foundation एक हैसा माना जाता है कि बहुत overload जागा वो overload का possibility कम हो गया क्योंकि सारे batches segregate होती है एंड मैं एक और चीज़ बता दू यह जो मैंने कहा आपको time advantage मैं यह क्यों बोल रहा हूँ कि आप 12th plus CA Foundation कीजिए या 11th plus CA Foundation कीजिए इसके बिचे reason है अब तक agrava classes जो इतने अब तक result देते आया है मैं आपको गर्व से बता रहा हूँ agrava classes ने maximum CA Foundation के passing result 11th plus CA Foundation और 12th plus CA Foundation पे जादा दिये है तो उस basis पर student को मेरे तरफ से तो यह expert opinion यही है कि आप 11th plus CA Foundation और 12th plus CA Foundation 15th April जैसी batch definitely join कीजिए आपका CA Foundation का exam और आसान हो जाएगा क्योंकि आप एक नहीं दो बार पढ़ोगे अगदी बरबर तुमें सागितलत क्या आकरावी आणे 12th सोबत CA Foundation के लग तर अजून एक्स्ट्राचा अभ्यास करड़ा पिक्षा सगल एकत्रे अभ्यासा सहज विद्यर्थी करूशकता आणखिन सुधा मला commerce क्षेत्रा मधे करियर चा संदीक अशा क्लासेस कोंटे-कोंटे लावाईचे आएद हैसे अनेक पुरश्णा अपलेला विचारें से साहेद पंटे आधी इथे गिविया ते छोटा सब्रेक कुठे ही जवना का पहात रहा महराश्ट कॉलिग ब्रेक नंतर पुन्धाएक दापला सगड़ान से महराश्ट कॉलिग मदे खुब-खुब स्वागत आए आपण दावीन अंतर कॉमर्स क्षेत्रा तील करियर चा विविधर संधी या विश्यावर चर्चा करतों आपले सोबता है गमाणे सर आणी साम सर खुब छान पदधी ने ते विधर्थनना मार्गोदर्शन करता है आणी तुम्ही जर आकरावी या विधर्थी हसाल आणी तुम्हाला जर कॉमर्स या क्षेत्रा मधे करियर कराईचा असेल तर कारेक्रमाचा शेवटी तुम्हा साथ ये खूब मोठा सर्प्राईज असड़ा रहे तुम्हा अठोडी ने कारेक्रमाचा शेवट परेंतन नक्की पाहा आणी जर तुम्हाला कॉमर्स या क्षेत्रा विश्यकर आणी खिन प्रशना पड़ा तस तील तुम्हाला आमी नंबर दिलेला साहे या नंबर वर अठोडी ने तुम्हें मिसकॉल दया आणी तुम्हा प्रशनांची नक्कीस उतर तुम्हाला इथे मिलते या शेवे आता ही चर्चा पन पुढ़े नेडारा होताच गवाने सरान कड़ाता मला पुन्हायाचे गवाने सरान मला विचरे से की सार कॉमर्स या क्षेत्रा मधी खूप सरया करियर चा संधीतर आहे तस पड़ अग्रवाल क्लासेस नेमके का लावावेत काई तुम्हाला अग्रवाल क्लासेस का आज जर तुम्हाला भारता मदे जर विचारा केला तर अगरवाल क्लासेश दोन हजार एक पासुन ते दोन हजार तेवीस परियंत गेला बावीस वरशा मधे अगरवाल क्लासेश कॉमर्स इंडरस्ट्री मधे काम करते हैं अगरवाल क्लासेश मधे विध्यार्य यंची टैयार जाले हैं अगरवाल क्लासेश मधेच का तर हमच्या फैकल्टी बदल मेच तुमाला संगेल कि आमचे कडे CACS औनी CMA जलेला फैकल्टी अगरवाल क्लासेस मदे 11-12 CACS CMA ला शिकावतात त्याज बुरूबर त्यानना अमीज आवलेश शिक्षकांचा विचार करतो त्यावलेश फैकल्टीला कमीत कमी आटते 10 वरशाचा एक्सप्रियंस असावा ही सुदा आमचे एक सरवात अगोदर ची आट असते हे जलो फैकल्टी चा बद्दल त्याचा नंतर सरवात मतवाच असत पैरेंट चा बबतित कि आगरवाल क्लासेस मदे एक असा युनिक फिचर आसा है कि आमचे कडे दर महिने आला पलकांची समवात सदला जातो वरगा मदे पलकांणा बोलोला जाता आनी प्रत्येक विध्यार त्याचा प्रोग्रेस रिपोर्ट हाँ पलका सुबत शेर केला जातो मुझे फैकल्टी आनी पलक यांचा एक संगल कम्युनिकेशन आमचे क्लासेस चा मद्दे मातन केला जातो कि जने करूं विध्यारताला आसा वाटता कि आपले वरती लक्षट है वाईला कुंतरी आहे ति ये गोष्ट आहे त्या सुबत आता क्लासेस तर हे चालूस अस्तात त्या जनतर टेस्सरीज आता अकरावी असेल बारावी सीय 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 में आमी प्रतेक विशयाचा कमीत कमी शंभर टेस्सरीज वर्शाबरा मदे सोडून गे तो मैं जा विड़े शंभर टेस्ट एका दा विध्यारती सोडवतो आन त्या जा विड़े शंभर टेस्ट मदना चुका बाजो लाएता तर मला नहीं वाटत कि तो परीक्षे मदे जाताना कुटली चूक सोबद गे हुन जाईल बरबर ना? है कि नहीं? मझे त्या मुले त्या शंभर टेस्ट मदे जवडे प्रशन कवर्ड होता त्या पेक्षा विगळा पेपर कुन ही काडू शकत नाई जे त्या शगळे प्रश्ण विध्यारत लायाता त्यावल अगरवाल क्लासेड मदे फैकल्टी बेहट आहीत 21 वरशा शा अगरवाल क्लासेड ले एक्ष्परियानस आही present प्रिमियम अकडेमे इंडिया स नम्बर वन Siya श्चत Defwan relationship आशेतल्या नोट से आ ठीक है अगर वालवाल क्लासेस विध्यारत आना प्रुवाइड करत den आटा परियंत एक लाग का कसा कराईचा तरह काई या बदल तुम्ही संगाल विद्ध्यार्थान चाहा जो एक गोद्णर डड़ाले मनामध है तो कसा दूर कराईचा ने पहा नाता खुप सोपा है कि जावेलेस बारावी जाल्यान अंतर कि वा टेंथ मदून कॉमर्सला प्रवेश घेतल्यान अंतर विद्ध्यार्थाला सवाट्त की मी CA करू, CS करू का CMA करू तीन ओप्शन्स माजा गड़ा संगितल की फायूस्टार करियर मदले पाच तीन ओप्शन्स तुम्हें चाहा है तर त्या मदे CA जाएला हर्कत ना है, एक खाद्या वेक्तिला जर लैंग्वेज मदे चांगला इंट्रेस्ट आसेल, इंग्लिश चांगला आसेल, काईदयाची भाषा चांगली आउगता असेल, ठीरी अपन जलाओ तो कि थेरी मदला जर चांगला नॉलेज आसेल, डिस्क CMA, या ओप्शन टप्टेने आपन जाओ शकता, अथा अब्भ्यास करता ना, तुम्हागाशी विचारल मेडम की खुप आउगड़ जाते लोकान ना, रिजल्ड कमी एतो आसा एक समझ आहे, थर चांगला समझ आनि गईर समझ चाहे, कुटल्याई क्षेत्रा जर येश-श तुम्हाला समझ आहे, हुआ आहे, कर्वास स्मार्ट श्टडी या संधरबला समला था वीचारे इचे साम सराण सबसे पहले माम यह सप्राइज ऐसा है जो कभी अगरवा क्लासे ने लौंच नहीं किया है बाइस सालों में इन फाक्ट आप यह समझ लीजिए इंडिया में ऐसा पहली बार हो रहा है जहां 11th and 12th कॉमर्स के बच्चों के लिए इतना बड़ा सप्राइज किया गया है अब है वाम ऐसी बात कि हम लोग ने बच्चों की 12th के बच्चों की माराथॉन्स लिए टेस सीरीज लिए जाए इंस्टिट्ट्ट बीस परसंट तो हम लोग 75 परसंट दे पाते हैं तो सप्राइज हम ने इसलिए सोचा कि बच्चों की मने माराथॉन्स लेनी के बाद अब टाइम आ गया उनको ठोड़ा रिलाक्स करने का और यूजुली बच्चे जो है आजकल मोबाइल पर टैब ग्रेड करना वैसा आजकल बच्चों का पस्पेक्ट नहीं हो लेकिन अगरवाल क्लास ने क्या किया है इस बार उन लोग का ऐसा प्लैटफॉर्म दिया है जहां वो एक साथ आकर पूरे एंटरेटेन हो सके अगरवाल क्लास ने लाँच प्लैटेट ने लौश किया एक अगरवाल्स कॉमर्स फेस्ट जो की होने वाला है तरीके से डीजे पार्टी भी हम और्गनेस करने वाले एंड मेरे फेवरेट शोने वाला है बाई मेरे प्रियम मेरते संकेट सर उनका एक शेरोशायरी अब इसका जो एंट्री पास है वो एंट्री पास बच्चों को अगरवार क्लासेज में आकर कलेट करना है जो की नवी पे यहां पर आके आपको टी-शेर्ट करने जो की आपका एंट्री पास रहेगा और एक और चीज आपको एंट्री पास के लिए एक रुपे भी देने की जुरूत नहीं है वो टी-शेर्ट एपसुलुटी फ्री है मतलब की विए शो ही पूरा आपके लिए फ्री है यह बड़ जर आकराव यह बड़ावी से विद्र थी हसल ता आशा पुद्धतिने अग्रेवाल क्लासेस पूले सरानी जो पत्ता दिलेलाए तिथे जो मीत संपर्क साधू शकता और तुमी आतास तुम्चा नावसुधा नूंदव शकता जने करून 31 सारही लाहाज जो फेस ठोड़ा पड़ एक महत्वची अठवन करून देचिया है या कारेक्रमन अंतर लगेज तुमी यूट्यूब चानल ला अग्रवाल क्लासेस यूट्यूब चानल ला लॉगिन करू शकता तिथे पुद्धा एक वेबिनार होना रहे तो वेबिनार सुधा अटेंड करू शकता यान अ पेज हलीलिया हीथिस थामड़ाची नमस्कार पहत्राहा साम टीवी